कि नमस्कार साथियो मैं डाक्टर डवलू सिंग आप लोग के यूटीव टैनल में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं साथियो आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन प्रब्लम मेल प्रब्लम यंग जन्रेशन के फुर्सों में होने वाले प्रब्लम अस्परमेटोरि यानि की सौपन दोस सौपन दोस इसको कुछ लोग नाइट पॉल भी बोलते हैं कुछ लोग इसको सुक्रमे भी बोलते हैं कुछ लोग धात गिरना भी बोलते हैं कुछ लोग धातु की विमारी भी बोलते हैं सतियों सौपन दोस के बारे में बात करेंगे कि सौपन दोस आ डिफेक्ट के कैसे ठीक या जा सकता है जी सात्यों बने रहे हैं मेरे साथ बहुत इंग्फर्मेटीव वीडियो है आप इसी वी से पहले लोग चक्छा करेंगे कि सौपन दोस होता क्या है और सौपन दोस का खुब प्रभावी इलाज क्या है इसको कैसे हमेशा के लिए ठीक क कि सोते समय या परज़ाब करते शमय चाय忘लि hon पास करते समय में या परकार्स करते समय उरीन परकर समय और लिए इच्छा कि यदि आपका ऑप निकल जाए उसको साथ हैं अंग दुसको कर दोस्धा है जात में बहुत तारे लोग को सोते सुते ही अपने आप सवपनों में ही सेमिनल गिश्चार्ज हो जाता है धातू गिर जाता है सथियों इसको हम लोग सवपन दोस बोलते हैं सवपन के कारण जो दोस हो जाता है इसलिए हम लोग सवपन दोस बोलते हैं सथियों बात करेंगे इसकी अस्परमेटोरिया किन लोगों में जदा पहली और वहती घमाठी पुरूस इसका सदिभ्या नहीं हुआ है उन लोगों में ज्यादा सुमस्या देखा जाता है सथियों हम लोग बात करेंगे कि अस्परमेटुरिया क्या कारण हो सकता है का नवार किया है सबसे पहली और बहुती मुट्वपून करते हैं करते हैं इस वाज़ा से और common cause हैसा थी हो कि गलत-गलत गंदी-गंदी वीडियो का देखना, गलत-गलत सोचना, गंदा वीडियो, पर्ण वीडियो देखना, बहुत से लोग सबके हाथों हाथ मुबाइल हो गया है आज की रिट में, तो उन लोग वो लोग क्या कर रहे हैं कि गंदी-गंदी फिलवे उस विचय में इस वजय से क्या होता है कि हम लोग सोते हैं और रात में इस टाइप का सपना होता है और हमनों का अस्पर्म automatically involuntary secretion हो जाता है और अस्पर्म गिर जाता है सकती हो, सातियों बात करेंगे अगली कारण का तो सातियों अगला कारण है constipation, cubs, पेट का साफ ना होना, पेट किलियर ना होना, पेट में गैस बनना, cubs की सिखाईद बनना, cubs एक one of the communist cause of aspermatoria aspermatoria यानि कि सपन दोस में cubs का भी बहुत बला रोल है, किसी को यादी cubs लंबा समय तब cubs की विमारी हो, उन लोगों में भी देखा गया है सातियों कि aspermatoria की सिखाईद होती है, सपन दोस की सिखाईद होती है सातियों अगली और बहुती महत्रकूल कारण है, सातियों mental stress या mental depression, मान्सिक रूप से जो लोग depression रहते हैं, बहुत सोचते हैं, mental depression एक बहुती common cause है aspermatoria के लिए, जो कि हमनों का seminal emission हो जाता है, सातियों एक अगली सिखती आती है, इगली cause में कारण में आता है, बहुत सातियों ज्यादा कमजोर हो, उन लोगों में भी सातियों देखा गया है, सापन दोस की विमारी होती है, सातियों अब बात करेंगा हम लोग की सापन दोस, अगर किसी को होता हो, तो क्या-क्या लच्छा प्रकट होगा, लच्छा के बारे में सातियों, लच्छा के बारे में दिखेगा सत्यों विकने सत्यों यहां पर एक चीजा को बता दें कि अस्पर मेटोलिया यानि कि सपन दोस्ट्यों होता है हम लोग का अगर 5-7 दिन या 7-10 दिन पर एक दिन होता हो 10-15 दिन पर एक दिन होता है तो इसको सत्यों नॉर्मल में कंसिडर करेंगे कोई अस्पर सपन दोस में कंसिडर करेंगे तो लच्छन में परमुक लच्छन सत्यों वीकनेस कमजोडी होगा ठकान महसूस होगा आखो के नीचे ब्लैक रिंग पर जाएगा आख धस जाएगी इस टाइप पर सत्यों कुछ लच्छन दिखाने को मिलेगा मेंटल डिप्रेशन मेंटल ड सत्यों लच्छन परकट होगा सत्यों अब हमनों बात करेंगे वह कॉम सी कमन बहुत ही इफेक्टिव मेरी सीन है जो कि आपकी किसी भी असपर में टोलिया की स्वपन दोस के विमारी को बिल्कुल हमेशा के लिए ठीक कर सकता है सत्यों इसमें पैनिक बिल्कुल नहीं होना ह सकतीयों ही हैतियों बिना सैबके आपको यसा दाव बता दूंगा जो विना साईद इफेक्ट के NC इसको सेवन कर सकते हैं और अपने किसी भी प्रकार के स्वपन दोस को नाइट फॉल को ठीक कर सकते हैं साथियो तो सबसे पहली और बहुती मेदिसीन इफेक्टिव मेदिसीन साथियो ओसे उसको सपर्मेटोरिय जैसे आयगा पसें इसको समझ में आ जाएगा इसको असपर्मेटोरिय रहा है बोलेगा तो ठकावर चेशी मसूस होगा शुष्टी टाइप का मसूस होगा उस इस्तिती में साथियो यांग लोगों में अगर एशा करनिशान बनता हो तो एसीद फर्स्ट टुहंटे एसीद फर्स्ट टुहंटे जोदो फूंकर के सुभा सामलेने से आपका किसी वी परकार का अस्पर्मेट्योरिया के चिकाईद बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा साथियो यहां पर आपको और बता दू एसीद फोस्ट क्यूपोटेंसी में भी हम लोग ले सकते हैं एसीद फोस्ट क्यूपोटेंसी को लेना हो यह भी बहुत नहीं भक्तिव है 20-20 पून आधा कपानी में तीन बारोज लें आपका किसी भी परकार का वीकनेश और होने वाले अस्पर्मेट्योरिया नाइट फोस्ट में बहुतनी अच्छा काम करता है साथियो और बिल्कुल ही अराम मिलेगा आपको और हमें साथ के लिए ठीक हो जाएगा साथियो अब बात करेंगा हम लोग अगली मतुकून दबा श्टयफिसगरिया 200 अस्धेफि स्टयार टुहंडेट कर लें चाथियो इसका क्याल अच्छा ने तो अस्टेपिसगरिया 200 हम लोग साथियों लेंगे जब हम लोग समेन इस्चार्ज हो जाएगा स्मेनरिस इंवलें डिशार्ज зर अपने आप सेमे गदा गदा सोच आ रहा है और गदा गदा सौप ना रहा है उस केस में भी देखा गया है सती हो कि हम लोगों के लिए अस्टेफिस करिया बहुत ही कारीगर दवा है अस्टेफिस करिया 200 दोदो बूंकर के सुबा साम लेनें से किसी भी फरकार का सौपन दोस इस टाइप का अगली और बहुत ही तहुत लाता है इसको लेना है जोदो बुणकर के सुबस की फ्रक्स कि लेना है जब हिसाब करते बाचेंगे तो बिड़ा सीक्रीशन हो जाएगा तो आप् सप्रस्टेटिक फ्रूइड आजाएगा या पर खाना करते समय या श्टूल पास करते समय व्रि प्रोश्टेटी निकल गया तो आशा पानी जैसा आ गया उसके असमें सतियों सेलेनियम बहुत ही इफेक्टिव दवाए आपको हमसा के लिए इस प्रब्लम को सवर्व कर देगा इसी के साथ सतियों बता दें कि सेलेनियम का जो जो इस चार्ज होगा उपानी के जैसा एकतम प सतियों के लिए बहुत ने अच्छा मेडिसी ने सतियों के लिए के लिए सकता है इसको मेंटल स्टेट को मेंटल डिप्रेशन को कम करेगा और आपका अस्पर मेंटुरिया में भी बहुत है बहुत पाइदा करेगा शतियों एक दाव आपको बता दे किया इसकी व्यक्ति को कब्ज रहता हो कब्ज कॉंस्टिप्रेशन की परवल्म रहती हो और उसमें इरिटेबल इस्टिपलिटी अप माइंड की सिकायत हो ज्यादा नसा उसा करता हो एल्कोहल लेता हो तो उसमें अपका किसी भी परकार का अस्पर मेटुरिया शतियों ठीक हो जाएगा शतियों यह सब दवाय सत्यों अच्छर पर होती हैं, किसी भी कुसल चिकित्सक से प्रामर्स करके हिन ले, जय हिन सत्य।